पांच अगस्त वो एतिहासिक दिन दिस्सिन जम्मु कश्मीर से 370 को हटाया गया लोगों में बहुत उमीदे जगी कि अब यहां पर विकास का एक नया दोर आएगा पर साथी साथ एक असमंज़स ये भी थी कि अब यहां पर क्या नए कानून बनेंगे लोग कैसे रहेंगे हमारे राजा की दूरदर्शता थी जिन्होंने अपने यहां के लोगों के अधिकारों को सुरक्षित रखने के लिए स्टेट सब्जेक्ट बनाया था लेकिन 370 हटने के बाद स्टेट सब्जेक्ट की वैल्यू खतम हो गए फिर सेंटर ने एक घोशना की कि अब डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनेंगे जो की जम्मू के लोगों को उनका अधिकार प्रदान करेंगे एक छोटी सी सेंस ओफ सेक्योरिटी जम्मू के लोगों में आएगी कि आप डोमिसाइल बनवा लेजे और इस डोमिसाइल को बनवाने के लिए बच्चे बूडे सब सोरो शोरो से लाइनों में लगकर तीन तीन चार चार घंटे खड़े रहकर डोमिसाइल बनवाने में लग गए कि हम अपने आपको अपनी प्रॉपरटीज को अपने अधिकारों को सुरक्षित रख सके अब जब इतनी मेहनत मशक्कत करने के बाद लोगों ने डोमिसाइल सेटिफिकेट बनाए तो उसके बाद अब ये नया लैंड लाग को कर दिया गया डॉमिसाइल सेंटिफिकेट बनवाने के बाद और अब नया लैंड लोग आने के बाद जम्मू के लोगों की क्या राया है चलिए आपको दिखाते हैं यूटी में कनवर्ड किया गया तो सेंटर का कानून था कि जो पर्मनेंट रैसेंटिफिकेट जिसे हम पी और सी कहते थे उसको रद्द करने के चक्कर में ने हमारा डामिसाइल बनवाया था और उस डामिसाइल को बनवाने के लिए जम्मू के लोगों ने लंबी-लंबी लेकिन हमें लगता है कि यह सेंटर की गवर्मेंट जम्मू वासियों के साथ फ्रॉड करना इनको ज्यादा अच्छा लगता है तो उस डामिसाइल को बनवाने के लिए जम्मू वाले लोग तो लगे लाइनों में लेकिन आप दूसरी तरफ देखिए कि कल परसु जो इन्ह ने जम्मू वासियों को लूटा है यह जूठी सरकार ही नहीं बलकि अंदी गुंगी और बहरी सरकार है जिसको कश्मीर वालों को तो कुछ नहीं है लेकिन इन्हों ने जो जम्मू वाले नेशनलिस्ट लोग हैं जिन्होंने इनका भरपूर साथ दिया यह उन्हीं को हम जाब भी वहीं से दिखती है कि एक साल की अंदर अंदर इन्होंने तीन एलजी चेंज कर दी हैं पहले सत्यपाल मलिक जी उनको हटाया गया उसके वाद में मुर्मू आए उसके वाद में आज मिनोज सिन आए तो जानी कि इनके पास कोई ठोस रन निती नहीं है कि यह जम जमू के साल लूर्कसूट हो रही है और हम पहले तो कश्मीर वासी इसके अगेंस्ट है अब मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में जमू वासी भी इसके अगेंस्ट हो जाएगे और सबसे दुख्की बात यह है कि बीजेपी जरकार को जब सत्ता में लाया गया था तो लेकिन मुझे लगता है कि बीजेपी वालों को आप जमू से कुछ लेना देना नहीं है उनको जिर्व अपनी पॉलिक्स चाहिए और जिसमें वह जमू के हितों का सत्यानाज करना चाते हैं धन्यवाद कल लैंड लिया जिसमें डॉमिसाहिल के वैल्यू खतम कर दी गई है तो मुझे यह समझ ही नहीं कि सरकाने फे डॉमिसाहिल वाला मुद्धा उठाया क्यों। पहले था कि मैं स्टेर्शबर्यक बिनाना उता था स्टेर्सबर्यक नसैसरी था उसके लिए खजल होकर स्टेर्शबर्यक मैं बिनाया अब उसकी वैल्यू खतम करको उन्हें कहा। उनको लॉक चलाना क्या है उसके बाद ही उन्हें अपलाई करना चाहिए लोगों पर ताकि लोग पागल ना बने कि हमें अपना डॉमिसाइल बनाना पड़ेगा जब हमें कोई भी लैंड कोई पॉपर्टी कुछ भी खरीदना तो उसके लिए हमें डॉमिसाइल की रिक्वाइर्मेंट होगी पर अब इन्होंने यह जो लैंड लॉग निकाला है इसमें यह कह रहे हैं कि हमें डॉमिसाइल की कोई रिक्वाइर्मेंट ही नहीं है इसका मतलब गोवर्मेंट जो है हमारी जम्मू किश्मीर की यूटी की इनको खुद क्लैरिफाइकेशन नहीं है कि हमने इसको किस परकर के लिए रखा हुआ है और हमने लाइनों में लगके अपने डॉमिसाइल बनवाए हमारे इन्हों सब्सक्राइब भी 100 रुपिया खर्च करके एक नो यूज हो गया उसका तो फाइदा है कोई नहीं पहले लाइनों में स्टेट सब्सक्राइब बनाते रहे उस पर पैसे खर्च किये उसके बाद जॉमिसाल बनाया अब यह भी इसकी वी वैलियो गोई है इसलिए इसका कुछ काम चलेगा अब तो हराद में इंडिया से आ जाएगा आम इदर क्या करेंगी अगे टेलन पर बैटे हैं इसलिए हमें तो कोई फाइदा नहीं हुआ इसका मैं हमारे जमुक्षमीर में एक उन्होंने बताया था कि पीयर सी की जगह पर इसको कागज का एक डाकुमेंट मानके चला जाए जिसकी वज़ाद से हमारे बच्चों को आगे नोकरियों की इसायता करेगा और जमीन वगारा खरीदने के लिए और सबसे वड़ा कारणज है क कि हमें जमुक्षमीर का शहरी एक साबित करना है तो उसके लिए हमें डोमिसेल की जरूर तो पड़ती थी तो इसलिए हमने यह बनवाया था क्योंकि सेंटर सरकार ने हमें यह हक दिया था कि आप डोमिसेल जरूर बनाए जी मैं अब उसकी वैल्यों खत्म नहीं है अब जैसे वो ब्रेक हो गया उसके बास जौब चाहिए उसके बास वाया जोब चाहिए उसके पास मिलने से रही कोई उमीद नहीं है कि जमू में किसी को जौब मिलेगी जिनकों बेलन कुट और हमें कोई उमीद नहीं है जॉब से पता है अब बाहर के लोग भी यहां पर करेंगे तो लोग है जहां जम्मो के लोग खजल हो रहे हैं बाहर के आगे खजल होंगे